मिड कैप में रिटर्न कमाने के लिए आप पूरे साल का इंतजार करते हैं, बारह महीने इंतजार करते हैं, वो रिटर्न बारह दिन में बन रहा है, तो आप क्यों जल्दबाजी करेंगे?
Yes sir.
तो मेरा ये बहुत क्लियर कट मानना है दीप कि मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों पे Over Analysis बंद होना चाहिए।
हम्म।
Let them enjoy their life, let them party.
Exactly.
Life में पहली बार जिंदगी में उन्होंने अपना टाइम देखा है बॉस, पहली बार, है ना।
यस सर, पहली बार,
आज तक तो दिग्गज ही मजे करते आए हैं एफ आई के दम पे, पहली बार हमारे Retail Investors की ताकत के दम पे मिड कैप बढ़ रहे हैं।
एग्जैक्टली
कल के डेटा बताता हूं, अगस्त महीने के डेटा है, बीस हजार करोड़ का फ्लो आया है म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में, पंद्रह हजार आठ सौ करोड़ का S I P life time high है एक महीने का, ठीक है।
जी, लाइफ टाइम हाई है।
स्मॉल कैप फंड में आया चार हजार दो सौ पैंसठ करोड़, मिड कैप फंड में पच्चीस सौ करोड़, लार्ज कैप फंड में निकला है पैसा साढ़े तीन सौ करोड़ का, अभी भी निकला है।
आप क्या बात कर, लार्ज कैप से निकल के फिर
लार्ज कैप फंड, लार्ज कैप में तो निकल ही रहा है, हर महीने निकल रहा है, इस महीने भी साढ़े तीन सौ निकला है।
इसमें और मिड कैप स्मॉल कैप में आया।
तो मिड कैप अगर पैसा वहां आ रहा है तो प्लीज मंदी ना सोचे। मैं ये नहीं कहता अगर आपको नहीं समझ में आता मत खरीदो, न, नहीं खरीदने के लिए बाकी लोगों का मूड खराब मत करो।
यस सर।
आके बार बार चिल्ला के अगर सब लोग बोलेंगे मिड कैप बहुत हो गया, स्मॉल कैप बहुत हो गया, इससे नहीं घटेगा।
हम्म,
है तो आप बेचो ना, घटेगा। बेचोगे तो यही लोग लेने के लिए तैयार पड़े जिनके पास मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में पैसा आ रहा है।
सही बात है।
डिमांड सप्लाई भी कोई चीज होती है, वैल्यूएशन भी कोई चीज होती है। वैल्यूएशन अगर महंगा है मत खरीदिए, लेकिन डिमांड सप्लाई अब भी अच्छे quality mid cap small cap शेयरों में जहां पर वैल्यूएशन अभी भी फेवरेबल है, न घटने वाले हैं, इनफैक्ट बढ़ने वाले हैं। बाकी रहा सवाल नो डाउट प्रॉफिट बुकिंग का, अगर आपने मार्च के अंत में आपने पैसा लगाया है मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में, डेफिनेटली पच्चीस परसेंट प्रॉफिट बुक कर लीजिए। आज करिए, अगले हफ्ते करिए, जब आपको ठीक लगे पचास परसेंट कर लीजिए, आराम से बैठिए। चाहे तो आपको रिस्क कम करनी है, लार्ज कैप्स में शिफ्ट कर लीजिए, मैं उसके लिए कभी मना नहीं करता। लेकिन क्यों लोग मिड कैप के पीछे पड़े हैं घटाने के लिए? अलग अलग एनालिसिस निकालेंगे, इसका आर एस आई इतना हो गया, आ, इसका दस में से आठ स्टॉक नौ स्टॉक इस इतने डी एम ए के ऊपर है, है ना, आ, ये, ये वैल्यू। अरे भाई, मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों को कभी भी आप एक यूनिवर्स की तरफ दे, तरह देखो भी मत, इंडिविजुअल स्टॉक की तरह आपको देखना पड़ेगा।
एग्जैक्टली,
और मैं अभी भी स्ट्रॉन्ग कहूंगा, कोई शोर शराबा नहीं, हल्ला गुल्ला सब छोड़ दीजिए, आप अपने स्टॉक पे फोकस कीजिए।
एग्जैक्टली,
अगर आपके पास अच्छी क्वालिटी का स्टॉक है, किसी के बोलने पे बेचना मत, किसी के बोलने पे बेचना मत, पकड़ के रखो। पैसा बन रहा है बनाओ। हर रोज लाइफ में ऐसा मौका नहीं मिलता, और पहली बार ऐसा है मेरा कोई रिटेल इन्वेस्टर ये कंप्लेन नहीं कर रहा कि मेरा पैसा नहीं बन रहा है।
नहीं मिलता।
और अगर उसको पैसा बनाते देख के बड़े लोगों को तकलीफ होती है तो होने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये टाइम ही इंडिया के Retail का है, वो पैसा लगा के मार्केट की तेजी कर रहे हैं, कोई एफ आई आके नहीं खरीद रहे।
यस सर, तीसरी मार्च, दैट्स ट्रू,
तो अगर हमारे इन्वेस्टर का पैसा है, हमारे इन्वेस्टर का पैसा बन रहा है और वही लगा रहे हैं तो बनेगा। तो मेरे ख्याल से मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में अभी भी बने रहना चाहिए, कोई हड़बड़ी करके, हाँ कोई अस्सी सौ डेढ़ सौ के मल्टीपल पे हो गए वो एक अलग बात है, मैं इन जनरल वो, लेकिन हर एक मिड कैप स्मॉल कैप को आप बेच दो निकल जाओ, ये बिल्कुल भी नहीं, नहीं।
अभी भी बना रहे जी।
नए जोश के साथ आप बात करते हैं सर इसमें।
अरे आपने मुझे छेड़ दिया एकदम।
<laughs> मैं तो बाजार की बात पूछी है आपसे।
क्या दिक्कत क्या है यार, लोग पैसा बना रहे, बनाने दो ना। कम बनता है कि, कि एक एक बुलरन में मिड कैप शेयर लेके आठ आठ साल तक लोगों ने इंतजार किया, अगले बुलरन में वापस उसके तब भी भाव नहीं आए।
यस सर।
कितने लोगों के पास आज भी पेंटाफोर्स, सिल्वर लाइन और क्या क्या स्टॉक पड़े हुए हैं, कितने लोगों के पास आज भी जेपी वगैरह पड़े हुए हैं, कभी पैसे वापस नहीं आए।
जी। जी। कभी नहीं आया।
आज पहली बार ऐसा मार्केट में तेजी का माहौल बना है जिसमें पुराने मिड कैप भी चल गए हैं लोगों के, ठीक है।
जी। ट्रू सर।
तो बन गया पैसा, बेचारे Retail को भी कभी तो खुश होने दो, स्माइल करने दो, वो भी उम्मीद से आता है। क्या मार्केट बड़े लोगों का ही है, छोटे लोगों का नहीं है?
सबका है।
है, छोटे लोगों का भी है। और पहली बार छोटे लोगों ने एक साथ मिलकर जो हमारी तीसरी महाशक्ति ने ताकत दिखाई है, वो आगे भी काम आए।